हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार के प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। तो देखिए, आप अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे तो उस पर यहाँ पर क्या है कि बीपीएससी का वाटर मार्क और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो दिखाई देगा। बाकी खासतौर पर जो जो बीपीएससी प्राइमरी टीचर के अभ्यर्थी हैं, आप लोग बीच में अपना डॉक्यूमेंट जो है फिर से री अपलोड किए थे गजेटेड ऑफिसर से यहाँ पर Attested करवा के, लेकिन वो वाला डॉक्यूमेंट्स आपका नहीं दिखाई दे रहा था, बल्कि जो आपका पुराना वाला डॉक्यूमेंट था वो यहाँ पर जो है आपका दिखाई दे रहा था। लेकिन अभी यहाँ पर क्या है कि बीपीएससी के माध्यम से आपका अपडेट कर दिया गया, जो आपका नया वाला डॉक्यूमेंट था Attested वाला, जो गजेटेड ऑफिसर से Attested करवाए थे, तो वाला डॉक्यूमेंट्स आपका दिखाई दे रहा दिखाई दे रहा है और पुराना वाला डॉक्यूमेंट जो है आपका नहीं दिखाई दे रहा है। तो कैसे आप यहाँ पर चेक करेंगे उसको लेकर बात करेंगे। बाकी बता दें कि उस टाइम पे जितने भी अभ्यर्थी इग्नोर किए थे कि हम अपना डॉक्यूमेंट जो है री अपलोड नहीं करेंगे, वो आपका मैनेज हो जाएगा। तो आपको देखिए फिर से जो है आपको डॉक्यूमेंट्स गजेटेड ऑफिसर से यहाँ पर Attested करवा के री अपलोड करना होगा। यदि आप री अपलोड नहीं करते हैं तो आपका जो रिजल्ट है या फिर जो आपका शिक्षक भर्ती है उससे यहाँ पर जो है आपका बाहर कर दिया जाएगा। उसके संबंध में आपका नोटिस भी जो है वो जारी किया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट्स को लेकर देख लेते हैं, फिर उसके बाद जो आपका नोटिस है उसके बारे में यहाँ पर जो है बात करेंगे। आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपका सीटेट का सर्टिफिकेट है और यहाँ पर सीटेट के सर्टिफिकेट में आप ये मोहर जो है वो देखेंगे। इस इस मोहर के माध्यम से आपको पता चल गया होगा कि ये जो है आपके फिर से जो है आपके Documents Re-Upload किए गए हैं, क्योंकि ये जो आपका मोहर है गजेटेड ऑफिसर से यहाँ पर Attested जो है आपका करवाया हुआ है। तो आप यहाँ पर जो है वो देख सकते हैं, इस जब यहाँ पर इसको जो है डाउनलोड किया गया तो इस पर जो आपके रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको यहाँ पर जो है आपका लिखा गया। उसके अलावा यहाँ पर जो आपका बीपीएससी के माध्यम से जो आपका वाटर मार्क मतलब मुहर या फिर जो आपका लोगो है वो यहाँ पर जो है आपका दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर कैसे आप चेक करेंगे तो नॉर्मल सी बात है, जिस तरीके से आप चेक कर रहे थे उसी तरीके से जो है आपको चेक करना है। बस यहाँ पर एक चीज़ आपका ऐड और किया गया है, जैसे आपने ऊपर देखा था कि सीटेट का सर्टिफिकेट जो है आपका मतलब जो आपका Attested वाला था वो यहाँ पर आपका दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर जो आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे उस डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पर आपका चीज़ जो है आपका मेंशन किया रहेगा। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका एड ऑन डॉक्यूमेंट्स, और एड ऑन डॉक्यूमेंट्स में आपका एक डॉक्यूमेंट जो है वो यहाँ पर जो है आपका मेंशन किया गया है। बस आपका यही जो है आपके जो डॉक्यूमेंट्स होगा उसमें यहाँ पर ऐड होगा और जस्ट उसके बगल में यहाँ पर क्या है कि जो आपका पीडीएफ वाला लोगो है इस पर अब यहाँ पर क्या है कि अब इस पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो आपका डॉक्यूमेंट्स अपलोड मतलब डाउनलोड होगा वो यहाँ पर आपका नया वाला डॉक्यूमेंट्स अपलोड होगा जो कि गजेटेड ऑफिसर से Attested वाला, और इस पर आपका बीपीएससी का वाटरमार्क, उसके साथ यहाँ पर आपके रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो आपके मेंशन किए रहेंगे। और जो आपका पहले जो आपका दिखा रहा था पुराना वाला, यही जो आपका यही जो आपका मतलब यहीं से जब आप चेक कर रहे थे तो पुराना वाला दिखाई दे रहा था, तो अब ये पुराना वाला हट गया है, बल्कि यहाँ पर जो आपका नया वाला है Attested वाला वो यहाँ पर जो है आपका दिखाई देगा। अब यहाँ पर बीपीएससी के माध्यम से जो आपका कल नोटिस जारी किया गया, आप यहाँ पर देख सकते हैं सत्रह अक्टूबर 2023 कल का आपका नोटिस है। और इसमें आप देखेंगे तो सेम उसी तरीके से जो है आपका मैटर है। और यहाँ पर तीनों अभ्यर्थियों को लेकर, चाहे आपका प्राइमरी या फिर माध्यमिक या फिर उच्च माध्यमिक शिक्षक अभ्यर्थी हैं, आपके डॉक्यूमेंट्स में किसी भी तरीके का त्रुटिपूर्ण या फिर अपठनीय है तो आपको यहाँ पर डेट जो आपका दिया गया है अठारह अक्टूबर दो हज़ार तेईस से मतलब आज से तीस अक्टूबर दो तक आप अपना डॉक्यूमेंट जो है फिर से री अपलोड जो है कर सकते हैं। री अपलोड करने का वही माध्यम होगा जो आपके गजेटेड ऑफिसर्स हैं, उनसे यहाँ पर Attested करवाना है और जो आपका साइज़ है सौ के बी से कम होना चाहिए। और यहाँ पर Attested करवाएँगे तो आपको फिलअप भी करना पड़ेगा गजेटेड ऑफिसर्स का यहाँ पर डिटेल, जैसे आपका नाम हो गया, पद नाम हो गया, पद का स्थान हो गया, स्थान हो गया, उनका यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल। लेकिन इस बार जो आपका परिवर्तन किया गया है, वो पहले क्या था कि सभी लोगों का मतलब जितने भी अभ्यर्थी थे वो सभी Attested करवाए थे, क्योंकि उस टाइम पे बीपीएससी प्राइमरी टीचर का रिजल्ट नहीं आया था। लेकिन अब यहाँ पर क्या है कि अब यहाँ पर आपका बोला गया है सफल अभ्यर्थियों को लेकर, मतलब जितने भी अभ्यर्थी चाहे प्राइमरी या फिर माध्यमिक या फिर उच्च माध्यमिक में क्वालिफाई होते हैं, सिर्फ आप लोगों के यदि डॉक्यूमेंट्स में त्रुटिपूर्ण या फिर अपठनीय है तो आपको यहाँ पर क्या करना है कि डॉक्यूमेंट्स फिर से जो है आपको री अपलोड करना है। बाकी जो प्राथमिक शिक्षक जो प्राइमरी के टीचर शिक्षक अभ्यर्थी हैं, आप लोग नॉर्मल सी बात है, आप लोग अपना डॉक्यूमेंट्स री अपलोड कर दिए हैं तो आपको यहाँ पर नहीं करना है, क्योंकि आपके जो री अपलोड वाला डॉक्यूमेंट्स था वहीं पर आपका बीपीएससी का वाटर मार्क जो आपका लगा हुआ है और जो आपके रजिस्ट्रेशन नंबर है उसके साथ यहाँ पर आ रहा है, तो किसी भी तरीके का दिक्कत नहीं है। बाकी यदि मान लीजिए बीपीएससी प्राइमरी टीचर में ऐसे अभ्यर्थी जिनके डॉक्यूमेंट्स में यदि आपका त्रुटिपूर्ण या फिर अपठनीय है और आप लोग उस टाइम पर क्या है कि अपना डॉक्यूमेंट्स री अपलोड नहीं किए थे और अभी आपका जो रिजल्ट आता है उसमें आप यहाँ पर क्वालिफाई हो जाते हैं, तो आपको भी यहाँ पर Attested करवा के आपको फिर से जो है डॉक्यूमेंट्स री अपलोड जो है करना होगा। तो देखिए अभी यदि हम यहाँ पर रिजल्ट की बात करें तो अभी जो आपका रिजल्ट आया है, जो आपके उच्च माध्यमिक है, मतलब इलेवेंथ इलेवन टू ट्वेल्थ के जो टीचर हैं उनका यहाँ पर रिजल्ट आया है। तो जो ग्यारहवीं से बारहवीं के शिक्षक अभ्यर्थी होंगे, आप लोग के डॉक्यूमेंट्स में यदि आपका त्रुटिपूर्ण या फिर अपठनीय है और आप लोग यहाँ पर एग्जाम में क्वालिफाई हैं, जो आपका आगे का प्रोसेस है उसके लिए, तो आप यहाँ पर क्या करिएगा कि Attested जो है करवा लीजिएगा। देखिए अभी आप इग्नोर मत करिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं कि जिनको यहाँ पर लगेगा कि बीपीएससी के माध्यम से जब आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो रहा था तो उस टाइम पर बहुत सारे अभ्यर्थियों का partially verified, not verified, unverified unverified इस तरीके से आया था, लेकिन उसके बाद भी इन लोगों का जो है वो रिजल्ट जारी कर दिया गया, तो यहाँ पर भी आपका जो है मैनेज हो जाएगा। देखिए उस टाइम पे आपका बीपीएससी को जो है वो जिम्मेदारी दी गई थी और नॉर्मल सी बात है बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद जी इतने मतलब सीधे हैं कि उनके माध्यम से आपका एक सही रास्ता जो है आपका दिखा दिया गया और किसी भी अभ्यर्थियों को कोई भी जो है आपका दिक्कत नहीं हुआ। सभी लोगों का यदि आपका मेरिट लिस्ट में नाम आया है तो आप लोगों का रिजल्ट जो है आपका आया है, किसी को भी जो है आपका रिजल्ट जो है आपका बाहर नहीं किया गया है। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि अब जो आपकी जिम्मेदारी दी गई है वो आपको बीपीएससी की जिम्मेदारी, बीपीएससी को जिम्मेदारी नहीं दी गई है, बल्कि आपका शिक्षा विभाग को जिम्मेदारी दी गई है। तो नॉर्मल सी बात है, शिक्षा विभाग आपके रगड़ने के अलावा कुछ भी जो है वो नहीं करेगा। मतलब यहाँ पर यह है कि आपको जो है वो एक तरीके से नोटिस, ये जो आप देखेंगे तो ये आपका सिंपल नोटिस है। बाकी जो कल वाला नोटिस था जिसमें आपका दो पेज का नोटिस था, इसमें इसलिए अपलोड करने को लेकर बोला गया है कि जो आपका शिक्षा विभाग डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन अपने स्तर पे करेगा तो उस पर जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे उस डॉक्यूमेंट्स पे आपका बीपीएससी का वाटर मार्क, उसके अलावा जो आपके रजिस्ट्रेशन नंबर है वो चीज़ जो है आपका मेंशन होना चाहिए। यदि आपके जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराते समय शिक्षा विभाग को डॉक्यूमेंट्स देंगे तो यदि उस डॉक्यूमेंट्स पे बीपीएससी का वाटरमार्क या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मेंशन रहेगा तो उन लोग उस डॉक्यूमेंट्स को जो है वो नहीं जांच करेंगे और उस डॉक्यूमेंट्स को नहीं जांच करेंगे। इसका मतलब यह है कि आपका डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं है और आप अपात्र आते हैं। और नोटिस में साफ साफ बोला गया था कि आप यदि अपात्र आते हैं तो तुरंत वहाँ पर आपका परीक्षा फल भी जो है आपका निरस्त किया जाएगा और जो आपका पात्रता है उसको भी जो है आपका रद्द जो है वो कर दिया जाएगा। मतलब एक तरीके से आप शिक्षक भर्ती से जो है बाहर हो जाएँगे, कुछ भी जो है आपका वहाँ पर सुनवाई जो है आपका नहीं चलेगा। तो इसलिए इस मैटर को लेकर तनिक भी जो है आप यहाँ पर मतलब यहाँ पर गड़बड़ मत करिएगा। और नॉर्मल सी बात है, आप यहाँ पर सिलेक्टेड अभ्यर्थी हैं तो नॉर्मल सी बात है इतना तो आपको सीरियस होना ही चाहिए। बाकी अभी के लिए यही अपडेट है, बाकी जैसे भी जो कोई भी अपडेट होगा हम शेयर कर देंगे। टेलीग्राम का लिंक जो है आपको कमेंट बॉक्स में देखने को मिलेगा, जुड़ जाएगा, क्योंकि जो कुछ भी अपडेट होते हैं टेलीग्राम पर आपके शेयर कर दिए जाते हैं। और देखिए टीआरई फर्स्ट का यहाँ पर काम बीपीएससी का जो है आपका समाप्त हो गया, क्योंकि बीपीएससी का जो अंतिम काम था वो यहाँ पर रिजल्ट जो है आपका जारी करना था। तो रिजल्ट बीपीएससी के माध्यम से आपका जारी किया जा रहा है और संभवतः आज हो सकता है कि आपका माध्यमिक आ जाए और एक आध दो दिन के अंदर आपका बीपीएससी प्राइमरी टीचर का भी रिजल्ट जो है आपका जारी कर दिया जाएगा। तो जैसे यहाँ पर टीआरई फर्स्ट का रिजल्ट आ जाता है, फिर आपका बीपीएससी को जो जिम्मेदारी मिलेगी टीआरई सेकेंड का, तो टीआरई सेकेंड के भी आप तैयारी अभी से करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि उसमें भी आपका कंपटीशन टफ जो है आपका नहीं होने वाला है। तो अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी आप भी टीचिंग एग्जाम या फिर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की आप तैयारी करते हैं तो इस platform right to education Sonbhadra को आप सब्सक्राइब जो है कर लीजिएगा। I hope आप जाकर जो है वो चेक कर लीजिए। चेक करने के बाद भी यदि आपका पुराना वाला डॉक्यूमेंट जो है आपका दिखाई दे रहा है, नया वाला डॉक्यूमेंट्स नहीं दिखाई दे रहा है, या फिर मान लीजिए इसके अलावा भी आपका कोई एक्स वाई जेड त्रुटि मतलब कन्फ्यूजन या फिर डाउट है, तो कमेंट कमेंट बॉक्स आपका ओपन रहेगा। तो नॉर्मल सी बात है, आप कमेंट जो है कर सकते हैं। तो अभी के लिए यही अपडेट है, बाकी मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.